जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel RS education centre पर। साथियों, बात करने वाले हैं Vdo भर्ती 2021 के बारे में। Vdo भर्ती में डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट कब होगा, इसके बारे में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। साथियों, कल एक लेटर भी आपकी डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट को लेकर पंचायती राज विभाग की तरफ से जारी किया गया था। कल ड्यूटी की वजह से आप सभी से साथियों इस लेटर के बारे में चर्चा नहीं कर पाए, तो इस सेशन में इसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। साथ ही जो इंटरनल सोर्सेज हैं साथियों, उनके अकॉर्डिंग आपका डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट कब तक कंफर्म रूप से हो जाएगा, वो जानकारी भी आपको इस वीडियो में हम देने वाले हैं। इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट में किन कैंडिडेट को साथियों प्राथमिकता दी गई है, हालांकि ये जानकारी आपके साथ मैंने पहले ही सेशन में शेयर कर दी थी, लेकिन इसके बारे में एक बार फिर से चर्चा करेंगे। इसके अलावा जिन कैंडिडेट को होम डिस्ट्रिक्ट नहीं मिलता है तो उनको क्या करना चाहिए, इसके बारे में भी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि कॉम्पिटिशन एग्जाम से संबंधित हर ऑथेंटिक न्यूज आपको सबसे पहले मिल सके। तो सबसे पहले तो बात कर लेते हैं साथियों इस लेटर के बारे में जो ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज विभाग की तरफ से कल जारी किया गया था Vdo भर्ती में डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट को लेकर, जिसकी मुख्य बातें हैं। पहला इसमें पॉइंट दिया गया है जिला आवंटन की प्रक्रिया कोई खास नहीं है। इसमें साथियों वही बताया गया है कि जिस जिले में जितनी भी सीटें होंगी कैटेगरी वाइज उसके अकॉर्डिंग ही ये कैंडिडेट को अलॉट किया जाएगा। जो मेन पॉइंट है साथियों वो है कि जो Vdo भर्ती हुई है इसमें जो डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट होने वाले हैं उसमें जो प्रायोरिटी दी गई है उसका क्रम इसमें दिया गया है। सबसे पहले जो प्रायोरिटी साथियों जो मैंने आपको पहले भी बताई थी वही यहाँ पर दिया गया है। पीएच कैटेगरी के कैंडिडेट को यहाँ पर प्रायोरिटी दी गई है। तो पूरे चांस से साथियों जितने भी यहाँ पर पीएच कैंडिडेट हमारे साथ जुड़े हुए हैं या Vdo भर्ती में सेलेक्ट हुए हैं उनको हंड्रेड परसेंट यहाँ पर साथियों होम डिस्ट्रिक्ट मिलने वाला है। इसके बाद में जो अगली प्रायोरिटी दी गई है विडो कैटेगरी के कैंडिडेट को, तो विडो और डाइवर्स। इसके बाद में साथियों जो एकल महिला है उसको भी यहाँ पर प्रायोरिटी दी गई है। इसके बाद में जो अगली प्रायोरिटी दी गई है भूतपूर्व सैनिक और इसके बाद में उत्कृष्ट खिलाड़ी। इसके बाद में जो शेष अभ्यर्थी यहाँ पर बचेंगे उनको डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट में जो सीटें बचती हैं वो साथियों अलॉट की जाएंगी। लेकिन यहाँ पर जो मैक्सिमम चांस यहाँ पर बने हैं साथियों वो पीएच कैटेगरी के जितने भी कैंडिडेट हैं उनको यहाँ पर अपना होम डिस्ट्रिक्ट हंड्रेड परसेंट मिलने वाला है। इसके अलावा जितनी भी महिलाएं हैं इसमें चाहे आप विडो कैंडिडेट ले लीजिए, डाइवोर्स ले लीजिए या फिर एकल महिलाएं कह लीजिए, तो पूरे चांस है कि इनको भी यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट के दौरान होम डिस्ट्रिक्ट मिल जाए। इसके अलावा बात करें अन्य कैंडिडेट की, तो साथियों यहाँ पर ऐसा नहीं कि अन्य कैंडिडेट को यहाँ पर सबसे अंत में रखा गया है तो उनको होम डिस्ट्रिक्ट मिलेंगे ही नहीं, बिल्कुल मिलेंगे साथियों, लेकिन आपके नंबर्स ये चीज़ें डिसाइड करने वाले हैं। जिन भी कैंडिडेट के आप चाहे किसी भी कैटेगरी में हो, पाँच नंबर से अधिक अगर नंबर हैं, चार या पाँच नंबर से अधिक नंबर है तो आप बिल्कुल आपको होम डिस्ट्रिक्ट मिलेगा, आप चिंता ना कीजिए, बशर्ते वो आपकी चॉइस में होना चाहिए, प्रायोरिटी में वो चीज़ होनी चाहिए। इसके अलावा जो अगला पॉइंट साथियों इसमें दिया गया है वो दिया गया है कि जिन अभ्यर्थियों द्वारा राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने जो भी साथियों यहाँ पर चॉइस भरवाई थी वो नहीं भरी है, तो फिर इनको जो शेष पद रहते हैं उनके अकॉर्डिंग डिस्ट्रिक्ट अलॉट किए जाएंगे। लेकिन मेरे को नहीं लगता कि किसी अभ्यर्थी ने यहाँ पर चॉइस नहीं भरी होगी, हंड्रेड परसेंट कैंडिडेट ने यहाँ पर चॉइस भरी होगी, तो उसके अकॉर्डिंग साथियों इसमें डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट आपको हो जाएंगे। इसके अलावा ये जो चौथा पॉइंट दिया गया है कि जिला आवंटन की सूची पंचायती राज विभाग की वेबसाइट पर अपलोड की जाएगी। इसके बाद में साथियों जो अगला पॉइंट है वो महत्वपूर्ण है, परिवेदना निस्तारण। इसमें साथियों साफ बताया गया है कि जितनी भी परिवेदनाएं होंगी उनके निस्तारण के लिए एक विभाग में कमेटी गठित की जाएगी। अगर जिला आवंटन पर किसी भी अभ्यर्थी को आपत्ति है तो सात दिन के अंदर एक विभाग की साथियों आपको वेबसाइट दी गई है, ईमेल आईडी दी गई है। इस ईमेल आईडी पर आप साथियों ईमेल कर सकते हैं। इसमें आपका नाम, पिता का नाम और रोल नंबर साथियों होने चाहिए। आपको क्या ऑब्जेक्शन है वो साथियों आप लिख सकते हैं। इसके अलावा साथियों अभ्यर्थियों द्वारा जितनी भी परिवेदनाएं लगाई जाएंगी उन पर साथियों पंद्रह दिन के अंदर अंदर साथियों फैसला आ जाएगा। पंद्रह दिन के अंदर अंदर ये निस्तारण हो जाएगा। तो साथियों ये तो थी इस लेटर की महत्वपूर्ण बातें जिसके बारे में हमने चर्चा की। बात करें आपके डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट के संबंध में तो साथियों विभाग की पूरी तैयारी थी कि इस वीक में आपका डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट करवा दिया जाए और इसके बाद में बीस से पच्चीस जनवरी के बीच में आपको ज्वाइनिंग दे दी जाए। लेकिन साथियों जो जिला आवंटन में पीएच कैटेगरी के कैंडिडेट को वरीयता दी गई है सबसे पहले, उनके सेटलमेंट में साथियों विभाग को टाइम लगा है। और इसके बाद में साथियों जो अपडेट है यहाँ पर जो इंटरनल सोर्सेज के माध्यम से विभाग की तरफ से, तो साथियों आपका जिला आवंटन इस वीक में ना होकर अगले वीक में होगा। हालांकि ज्वाइनिंग के संबंध में उनकी तरफ से बताया जा रहा है कि ज्वाइनिंग आपसे बीस से पच्चीस जनवरी के बीच में ही करवाई जाएगी, इसमें कोई भी देरी नहीं होने वाली है। यानी आप मैक्सिमम मान लीजिए साथियों कि जनवरी के अंदर आपकी यहाँ पर विभाग ज्वाइनिंग करवा देगा। तो साथियों यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट के संबंध में किसी भी अफवाह पर आपको ध्यान देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि साथियों देखिए ऑफिशियल काम है, इनमें टाइम लग सकता है, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत इनके बारे में नहीं है। हालांकि ज्वाइनिंग के बारे में आपको ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, जनवरी में आपकी ज्वाइनिंग करवा दी जाएगी। तो साथियों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।